हाईलो फ्रेंज वेलकम बैक टू माई चैनल आप सब कैसे हो उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे और आईए हस्टमी के दिन का वीडियो है घर में कुछ फंक्शन था जिसकी वज़े से दो तीन दिन चला गया तो मैं एडिट नहीं कर पाई थी तो सुबर की साफ सफाई घर की करके अब पूजा करने आ गई हूँ और आज मेरा वरत भी है तो केवल बच्चे जो है आज सुबर से ही एक दिन पहले से भी और आज के दिन और नौमी वाले दिन दिन इतनी कन्या खिलाई गई थी ना कि सुबर सुबर मैंने उनको नहला के बेज दिया तब से मैं घर के सारे काम कर रही हूं और वो ना कन्या ही सुबर से खा रही है एक जगा से आती हैं तब तक कोई ना कोई और आ जाता है बुलाने के लिए या उधर से ही लेके चले जाते हैं और मेरी पूजा अब खतम होने वाली है इसके बाद जा रही हूं मुझे आज कह तो मैंने बच्चों को रेडी कर दिया था उसके बाद भी फिर कोई एक लोग आ गई दो वजे के आस पास वो फिर लेके चली गई तो मुझे बेट करना पड़ा और मैं चाह रही थी कि 11-12 बजे मैं निकल जाओंगी अमनी फ्रेंड से मिनने पर शर्मा जी को दोपायर में जाओंगी क्योंकि पूरी नेवरात्री मैं दर्शन करने नहीं गई हूं तयार हो गई हूं अभी जाओंगी सबसे पहले अपनी फ्रेंड से फ्रेंड से मेरी क्लासमेट मतलब तीनो चीजे हैं तो कॉमबो है थीन का हम दोनों एक साथ ही स्टड़ी हैं वन से लेके टॉल त गई हूं उसके बाद वहां जाओंगी और वहां से फिर घर आ जाएंगे मिलते हैं वीडियो में और मैं गई थी तो तीन साड़े तीन बज़िया था तो वहां से मिलके आ चुकी हूं साम हो गई है करीव साड़े च्छे साथ बजने वाला है और इसके बाद ये मेट्रो का क की हैं और इसके बाद साम को भीड एक काद बार गई हूं तो काफी रही लेकिन ना बहुत जादा थी ना बहुत कम थी पस अभी तो ये स्टार्टिंग का इसके आगे है भीड और कुछ जवारे की तीन चार ग्रूप की थे तो उसकी वज़े से थोड़ा मंदिर के सामने ज में तो वो भी है और अच्छी बात ये हुई कि कुहू जो है वो सो गई थी तो साथ में नहीं आई है केवल पी हूँ और मैं आई हूँ और अच्छा हुआ क्योंकि भीड बहुत है वो अपने पापा के पास ही बाहर ही रुक गई थी उन्होंने गोदी में उसको ले लिया अपना सोती रहेगी बाद में मैं जब दर्शन करके पहुची थी तो जग रही थी लेकिन नहीं आई तो अच्छा था क्योंकि बीड बहुत ही और यहां कुछ का मैं मंदिर में बहुत जादा थी और यह सारे जवारे निकल रहे हैं तो इनकी वज़े से मुझे मंदिर जान बाहर से ही जो बनाया था बनाया था और प्यू पूछ रही है इन लोगों को दर्द नहीं होता है यह जो लगाते मैंने को पता है नहीं होता तो होगा ही मुझे देखके ना अंदर से बहुत दर्द सा लग जाता है और अब परिशाल लेके जा रहे है माताजी की दर्शन करने के लिए तो बस लाइन में जब तक खड़े थे ना तब तक ही वीडियो बने गए और ना उसके बाद तो फिर नहीं बन भाएगा कि इतनी ज़्यादा भीड़ थी कि किक बस किसी तरीके दर्शन ही हो जाए वही बहुत बड़ी बात है तो ये मंदीर का फ्रंट है जहां पर मताजी जी है तो यहां पर तो सई हा यहां पर तो मैं ने बना लिया था इसके भी लाइन पे खड़े हो गए थे लाइन में। बहुत ज्यदा भीर नहीं थी लेकिन हाँ मंदीर के अंदर दर्शन करने के टाइम बहुत ज्यादा भी उरती वहाँ तो बस किसी तरीके निकल पाऊ यही हो रहा था और मंदीर से दर्शन करके आगें मैंने सुचा सायद प्यू जूला जूलेगी तो मैं ले गई थी उधर पर नहीं गई वो कुह होती तो जरूर सायद दोनों जाती है फिर एक क्रॉकरी शॉप पे आ गए थे वहां से मैंने कुछ मैंने जाल लिए और फिर उसके बाद आ गए थे घर पे पूचा पाट कर दिया है प्यू बोली मुझे खाना नहीं खाना है तो मैंने एक सायड अपने लिए चाय चड़ा लिए और उसके बाद दूसरे सायड केवल आलू की बिजिया मैंने बनाई है और दही दे दूंगी तो सर्मा जी वो खा लेंगे और ये लेके आई हूँ मैं मंदर जब गई हुए थी और आपको ये वीडियो कैसा लगा अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक और कमेंट करिएगा मैं न्यू वीडियो की नॉटिफिकेशन के लिए प्लीज मुझे सब्सक्राइब करें तो मिलते हैं आप सभी से अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई एंड टेक कियर